Hi guys, welcome back to my channel all in help and tricks. तो आज की वीडियो में आप लोगों को और एक लोन एप्लीकेशन का review दूंगा। इस एप्लीकेशन का नाम है Finger loans. तो किसी एक नया लोन एप्लीकेशन है। इस एप्लीकेशन के ऐड आप लोगों को ज़्यादातर फेसबुक पे दिखने को मिल जाएगा। तो गाइस इस एप्लीकेशन पे लोन अप्लाई करने से पहले इस वीडियो को आप जरूर इन तक देखिएगा। इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं इस एप्लीकेशन की पूरा रियलिटी बताऊंगा कि गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की इंटरेस्ट रेट और सर्विस फ्री आता है और इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक के लोन कितने दिनों के लिए प्रोवाइड किया जाता है और ये एप्लीकेशन लोन के लिए सेफ एप्लीकेशन है कि नहीं और गाइस ये application N B F C registered, R B I registered है कि नहीं। और गाइस अगर आप लोग इस एप्लीकेशन से लोन लेंगे तो क्या क्या प्रॉब्लम का सामना करना होगा और आप लोगों को इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करना चाहिए या नहीं चाहिए। और गाइस साथ ही साथ इस वीडियो के थ्रू ये भी बताऊंगा कि गाइस अगर आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन से लोन लेके ऑलरेडी फंस चुका है और लोन repayment के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से harassment और ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो लोन एप्लीकेशन के harassment और ब्लैकमेल से बचने का सोल्यूशन क्या है, इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो गाइस Finger loans application को ओपन करने के टाइम पहला इंटरफेस आएगा लॉगिन का। लॉगिन करने के बाद स्टेप का इंटरफेस आ जाएगा और ये पे आप लोगों को पहले कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन फिल करना होगा। बेसिक इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद फिल करना होगा employment information. Employment information fill करने के बाद प्रोवाइड करना होगा emergency contact number. Emergency contact number provide करने के बाद पैन कार्ड, आधार कार्ड और एक सेल्फी फोटो अपलोड करना होगा। तो ये सारे फोटो अपलोड करने के बाद लास्ट में फिल करना होगा bank details. Bank details fill करने के बाद स्टेप का इंटरफेस आ जाएगा, your profile is under review, यानी कि आप लोगों का एप्लीकेशन चला जाएगा अंडर रिव्यू पे। तो वैसे भी बात ये कि अगर आप लोग Finger loans application पे लोन के लिए अप्लाई करते हैं और आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स वगैरह सही है, सिबिल अच्छा है, तो आप लोगों का लोन अप्रूव हो जाएगा। और लोन अप्रूव होने के बाद कुछ घंटा या कुछ मिनट्स के अंदर आपको जो भी लोन अमाउंट का अप्रूवल मिलेगा वो लोन अमाउंट आपका बैंक खाते में क्रेडिट हो जाएगा। तो गाइस ये रहा Finger loans application की लोन प्रोसेस। गाइस अभी आप लोगों को मैं इस एप्लीकेशन की रियलिटी बताऊंगा कि गाइस इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है और इस एप्लीकेशन की तरफ से जो टेन्योर प्रोवाइड किया जाता है वो बहुत ही कम है, सिर्फ सेवन डेज़ के लिए। और गाइस सपोज अगर आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करते हैं और आप लोगों को इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन मिल जाता है तो सेवन डेज़ के अंदर आपको जो भी लोन अमाउंट रिसीव होगा उससे दो गुना पैसा सेवन डेज़ के अंदर repayment करना होगा। तो गाइस इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं Finger loans application के बारे में पूरा डिटेल्स में बता दिया कि इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक इंटरेस्ट रेट और सर्विस फ्री आता है और इस एप्लीकेशन की तरफ से कितने दिनों के लिए टेन्योर प्रोवाइड किया जाता है। और गाइस अभी आप लोगों को मैं बताऊंगा कि अगर आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेंगे तो क्या क्या प्रॉब्लम का सामना करना होगा और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन repayment के लिए किस तरीके से harassment और ब्लैकमेल किया जाता है। जैसे कि आप लोग क्या कहते हैं, इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन के फेसबुक इंस्टाग्राम पे ऐड देखने के बाद रिव्यू वगैरह चेकआउट ना करके सीधा जाके लोन के लिए अप्लाई कर देते हैं और उसी में आप लोगों को कभी सारे परमिशन अलाउ करने के लिए कहा जाता है, जैसे कि camera, contacts, gallery, storage, call history, S M S history. और आप लोग क्या करते हैं, सारे के सारे परमिशन को अलाउ कर देते हैं।
और उसी टाइम इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन क्या करता है, मोबाइल की पूरा data, contact list, gallery, call history, S M S history सब कुछ एक्सेस कर लेता है। फिर गाइस अगर आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेते हैं तो ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल और एस एम एस करके आप लोगों को बहुत तरीके से टॉर्चर और हैरेसमेंट किया जाएगा। और गाइस इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन क्या करता है, लोन repayment के लिए कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को कॉल करके एब्यूसिव लैंग्वेज यूज़ करता है। और गाइस इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन repayment के लिए ऐसा भी कहते हैं कि लोन अप्लाई करते टाइम आप लोग जो सेल्फी फोटो अपलोड करते हैं उस फोटो के साथ न्यूड फोटो ऐड करके उस एडिटेड न्यूड पिक्चर को कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को सेंड करता है। और साथ ही साथ ऐसे भी कहते हैं कि फोटो के साथ बैड वर्ड यूज़ करके कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है जैसे कि फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर, रिलेटिव सबको सेंड करता है। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन ऐसे भी कहते हैं कि लोन repayment करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन repayment के लिए बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है। और गाइस मैं आप लोगों को साफ साफ कह देता हूँ कि इस टाइप के सेवन डेज वाले loan application N B F C registered, R B I registered नहीं होता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन ऐसा कहते हैं कि अपना अबाउट सेक्शन में कोई N B F C registered, R B I registered finance company का नाम ऐड कर देता है, ताकि आप लोगों को ऐसा लगे कि इस टाइप के सेवन डेज वाले loan application N B F C registered, R B I registered है और आप लोग ये सब लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन आर बी आई का कोई गाइडलाइन फॉलो नहीं करता है, लोन के नाम लोगों से ज़्यादा इंटरेस्ट और सर्विस भी लेता है और बहुत ही कम दिनों के लिए टेन्योर प्रोवाइड करता है, सिर्फ सेवन डेज के लिए। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन repayment के लिए एक ही तरीका का इस्तेमाल करता है, वो होता है हैरेसमेंट और ब्लैकमेल। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन ऐसा भी कहते हैं कि लोन repayment के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल और एस एम एस करता है और बोलता है कि एक एक्सटेंशन अमाउंट पे कर दीजिए, आपका जो टेन्योर डे है और सेवन डेज के लिए इंक्रीज़ कर दिया जाएगा और आगे जाके आप हाफ अमाउंट पे करेंगे तो आपका लोन क्लोज हो जाएगा। फिर गए सेवन डेज के बाद आप लोगों को और कॉल और एस एम एस करके लोन repayment के लिए बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाएगा और आप लोगों को फुल अमाउंट पे करने के लिए कहा जाएगा। तो गाइस ऐसे सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन की तरफ से बहुत तरीके से स्कैम किया जाता है। और गाइस इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन ऐसा भी कहते हैं कि लोन repayment करने के बाद लोन की ज़रूरत नहीं है, रीअप्लाई नहीं किया है, फिर भी without any information loan provide करता है। फिर सेवन डेज के बाद कॉल और एस एम एस करके बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करके डबल पैसा वसूली करता है। और गाइस अगर आप लोग इस एप्लीकेशन से लोन लेते हैं, लोन लेने के बाद किसी भी तरह की इशूज़ या कोई प्रॉब्लम होता है, फिर अगर आप लोग इस एप्लीकेशन के साथ कॉन्टैक्ट करने की कोशिश करेंगे तो कॉन्टैक्ट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इस लोन एप्लीकेशन के कॉन्टैक्ट डिटेल्स पे कोई नंबर दिखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ एक ईमेल दिखने को मिलेगा। अगर आप लोग इस ईमेल पे कॉन्टैक्ट करेंगे तो रिस्पॉन्स मिलेगा या नहीं मिलेगा इसका कोई गारंटी नहीं है। और गाइस Finger loans application आप लोगों को प्ले स्टोर में अवेलेबल दिखने को नहीं मिलेगा। तो वैसे भी बात है कि Finger loans application loan के लिए सिर्फ एप्लीकेशन है कि नहीं। तो इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन टोटली अनसेफ और फर्जी होता है। इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन आर बी आई का कोई गाइडलाइन फॉलो नहीं करता है। इस टाइप के सेवन डेज वाले loan application N B F C registered, R B I registered नहीं होता है। लोन के नाम लोगों से ज़्यादा इंटरेस्ट और सर्विस भी लेता है और बहुत ही कम दिनों के लिए टेन्योर प्रोवाइड करता है, सिर्फ सेवन डेज के लिए। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन repayment के लिए बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है। और गाइस सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन repayment के लिए किस तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाता है, जो मैं ऑलरेडी इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को पूरा डिटेल्स में बता चुका हूँ।
और गाइस अभी आप लोगों को मैं बताऊंगा कि अगर कोई ऑलरेडी इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेके फंस चुका है और लोन repayment के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो इससे बचने का सोल्यूशन क्या है। जैसे कि आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लिया है और लोन repayment के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है। और गाइस अगर किसी के साथ ऐसा हो रहा है कि आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लिया है, लोन को repayment कर चुका है और आपको लोन की ज़रूरत नहीं है, फिर भी विदाउट इन्फॉर्मेशन लोन प्रोवाइड किया गया है और लोन repayment के लिए आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है। जैसे कि लोन repayment के लिए एडिटेड न्यूड पिक्चर आप लोगों का कॉन्टैक्ट लिस्ट को सेंड किया जा रहा है, लोन repayment के लिए आप लोगों का डेटा का मिसयूज़ किया जा रहा है। तो अगर इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से आप लोग डरिए मत, इस टाइप का लोन एप्लीकेशन के एक भी पैसा repayment मत कीजिए। इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन के खिलाफ जाकर एक cyber crime complaint और पुलिस कंप्लेन कर दीजिए। और गाइस कोई भी लोन एप्लीकेशन के खिलाफ ऑनलाइन cyber crime complaint कैसे करना होगा, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे उस वीडियो का लिंक दिखने को मिल जाएगा। उस वीडियो को देख के आप लोग एक ऑनलाइन cyber crime complaint जरूर कीजिए। और गाइस अगर इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन repayment के लिए आप लोगों का कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल कर रहा है, कॉन्टैक्ट लिस्ट को आपका एडिटेड न्यू पिक्चर सेंड कर रहा है, तो इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को बोल दीजिए कि मेरे साथ लोन के नाम स्कैम हो चुका है। अगर लोन repayment के रिलेटेड मेरे नाम पर किसी भी तरह की कॉल एस एम एस आए और एडिटेड न्यूड पिक्चर सेंड किया जाए तो आप लोग इग्नोर करें। और गाइस आप लोग साथ ही साथ ऐसे कीजिए कि आप जो भी सोशल मीडिया अकाउंट यूज़ करते हैं, जैसे कि फेसबुक, WhatsApp, फेसबुक यूज़ करते हैं तो फेसबुक पे एक स्टोरी डाल दीजिए। अगर आप WhatsApp यूज़ करते हैं तो WhatsApp पे एक स्टेटस डाल दीजिए और बोल दीजिए कि मेरे साथ लोन के नाम स्कैम हो चुका है। अगर लोन repayment के रिलेटेड मेरे नाम पे किसी भी तरह की कॉल और एस एम एस आए और कोई एडिटेड न्यूड पिक्चर सेंड किया जाए तो आप लोग इग्नोर करें। और साथ ही साथ लोन repayment के रिलेटेड मेरे नाम पे जो भी नंबर से कॉल और एस एम एस आएगा उस नंबर को सीधा जाकर ब्लॉक कर दीजिए। और साथ ही साथ आप लोग ऐसा कीजिए कि cyber crime complaint करने के बाद जो कंप्लेन कॉपी मिलेगा उस कंप्लेन कॉपी को फेसबुक स्टोरी और WhatsApp स्टेटस पे डाल दीजिए। तो इससे क्या होगा, आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सबको ट्रस्ट होगा कि आपके साथ सच में लोन के नाम स्कैम हुआ है। और गाइस अगर इस टाइप का सेवन वाले लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन repayment के लिए आप लोगों को कॉल और एस एम एस करके बहुत तरीके से हैरेसमेंट और परेशान किया जा रहा है, तो इस टाइप के सेवन वाले लोन एप्लीकेशन की कॉल और एस एम एस से बचने का सोल्यूशन ये कि आप लोग अपना सिम कार्ड को टेन डेज से लेकर ट्वेंटी डेज तक ऑफ कर दीजिए और साथ ही साथ उस नंबर पर अगर WhatsApp अकाउंट हो तो WhatsApp अकाउंट को भी कुछ दिनों के लिए बंद कर दीजिए। यानी कि आप लोग इस टाइप के सेवन वाले लोन एप्लीकेशन की कॉल और एस एम एस को इग्नोर करें। अगर आप लोग ज़्यादा रिस्पॉन्स करेंगे तो और ज़्यादा आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाएगा। और साथ ही साथ आप लोग ऐसा कर सकते हैं कि ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अननोन कॉल को ब्लॉक कर दीजिए। तो इससे क्या होगा, अननोन नंबर से जो भी कॉल आएगा वो ऑटोमेटिकली काट जाएगा। तो गाइस इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं स्टेप बाय स्टेप बता दिया कि गाइस अगर आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन से लोन लेकर फंस चुका है तो इससे बचने का सोल्यूशन क्या है। गाइस अगर आप लोग इस सोल्यूशन को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आपका जो प्रॉब्लम है हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। फिर भी गाइस अगर किसी का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मेरा WhatsApp नंबर दिखने को मिल जाएगा, आप लोग WhatsApp के थ्रू मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
और गाइस अभी आप लोगों का मन में इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन को लेकर काफ़ी सारे सवाल आ सकते हैं। गाइस क्या इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ लीगल एक्शन ले पाएगा, क्या इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन repayment के लिए रिकवरी एजेंट घर पे आएगा? तो गाइस मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन इलीगल होता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आर बी आई का कोई रूल्स फॉलो नहीं करता है। इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ कोई लीगल एक्शन नहीं ले पाएगा। और इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन repayment के लिए कोई रिकवरी एजेंट घर पे नहीं आएगा। इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन repayment के लिए कॉल और एस एम एस करके harassment के अलावा कुछ नहीं कर पाएगा। और गाइस अगर इस टाइप का सेवन डेज वाली लोन एप्लीकेशन की तरफ से बाई WhatsApp कोई लीगल नोटिस भेजा जाता है तो आप लोग उस लीगल नोटिस को देख के डरिए मत, क्योंकि इस टाइप के सेवन डेज वाली लोन एप्लीकेशन की तरफ से बाई WhatsApp जो लीगल नोटिस भेजा जाता है वो fake है। तो गाइस इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन आंसर और रिस्की होता है और आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से सावधान रहे। और गाइस मेरी तरफ से मैं कभी भी इस टाइप का लोन एप्लीकेशन लोन के लिए रिकमेंड नहीं करते कि आप लोग इस टाइप का लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। तो गाइस इसीलिए मैं हर बार बोलता हूँ कि फेसबुक इंस्टाग्राम पे कोई भी लोन एप्लीकेशन की ऐड देख के तुरंत जाके उस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करें। पहले यूट्यूब और गूगल पे जाकर उस एप्लीकेशन की रिव्यू चेकआउट कीजिए और उस एप्लीकेशन की कॉन्टैक्ट डिटेल चेकआउट कीजिए कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स प्रॉपर्ली वर्क करे कि नहीं, और साथ ही साथ उस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की इंटरेस्ट रेट और सर्विस दिया जा रहा है और इस एप्लीकेशन की तरफ से कितने दिनों के लिए टेन्योर प्रोवाइड किया जा रहा है, ये सारी चीज़ें चेकआउट करने के बाद ही आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। और कैसे भी आप लोगों को मैं बताऊंगा कि सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेने का सेफ तरीका क्या है। तो कि जब भी आप लोग कोई भी सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करने के लिए जाएंगे उसी टाइम उस मोबाइल की पूरा डेटा को क्लियर कर लीजिए, यानी उस मोबाइल पे जितने सारे photo, videos, call history, S M S history, contact list सब कुछ डिलीट कर दीजिए। फिर कैसे आप लोग उस मोबाइल पे fake डेटा और fake कॉन्टैक्ट लिस्ट ऐड करके इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई कीजिए। फिर कैसे अगर आप लोग लोन के लिए अप्लाई करते हैं और आप लोगों को लोन मिल जाता है और लोन पेमेंट के लिए अगर आप लोगों को harassment और ब्लैकमेल किया जाएगा तो आप लोगों को किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं होगा। तो गाइस इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन आंसर और रिस्की होता है और आप लोग इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से सावधान रहे। और गाइस अगर कोई ऑलरेडी इस एप्लीकेशन पे लोन ले चुका है और लोन repayment करने के बाद भी ये एप्लीकेशन अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन repayment के लिए अगर आप लोगों को harassment और ब्लैकमेल करता है तो आप लोग इस एप्लीकेशन के खिलाफ एक cyber crime complaint और पुलिस कंप्लेन कर दीजिए। और गाइस अगर किसी को लोन के रिलेटेड कोई इशूज या कोई प्रॉब्लम होता है, जैसे कि लोन repayment करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन repayment के लिए आप लोगों को harassment और ब्लैकमेल किया जाता है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक दिखने को मिल जाएगा। आप लोग इंस्टाग्राम के थ्रू मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और गाइस अगर किसी को अर्जेंट पैसे की जरूरत है, ज़्यादा लोन अमाउंट चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को काफ़ी सारे R B I registered loan application का लिंक दिखने को मिल जाएगा और आप लोग ये सब लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस यही था आज का एक छोटा सा। तो गाइस अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो गाइस आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।